हेलो दोस्तों, Hindi horror stories YouTube channel में आपका स्वागत है। और अब वक्त है डरने का। अगर आपको भूतों, चुड़ैलों, जिन्नात और अलग अलग टॉपिक्स की सच्ची daravani kahaniya सुनना पसंद है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं हर हफ्ते आपके लिए बहुत सी सच्ची daravani kahaniya लेकर आता हूं। आज की कहानियां मुझे भेजी हैं Odisha से मेरे एक व्यूअर गोविंद ने। गोविंद ने मुझे एक साथ इतनी कहानियां भेज दी कि मैंने सोचा कि क्यों ना ये पूरा वीडियो सिर्फ इन्हीं की कहानियों पर बनाया जाए। लेकिन कहानियां शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि मैंने आप लोगों के लिए एक नया एनिमेटेड Horror Stories चैनल भी स्टार्ट कर दिया है। तो अगर आपको एनिमेटेड Horror Stories देखना पसंद है तो जल्दी से मेरे नए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। अपने नए चैनल पर मैं आज तक पोस्ट की गई अपनी बेस्ट स्टोरीज को एक एक करके एनिमेशंस में आपके लिए लाता रहूंगा। अब शुरू करते हैं आज की कहानियां। मेरा नाम गोविंद है। मैं Odisha के नयागढ़ का रहने वाला हूं। मैं आपको आठ सच्ची कहानियां बताना चाहता हूं जो मैंने मेरे दादाजी और दूसरे लोगों से सुनी है। ये पहली कहानी मुझे मेरे पापा ने बताई थी। ये आज से 45 साल पहले की बात है। वो बताते हैं ना कि आधा अधूरा ज्ञान बहुत खतरनाक होता है। तो ऐसा ही एक बार हमारे गांव के एक आदमी के साथ हुआ था। तो हुआ ऐसा था कि एक बार मेरे पापा और उनके एक दोस्त उनके घर में कुछ सामान ढूंढ रहे थे। तो सामान ढूंढते ढूंढते उनको एक बहुत ही पुरानी तंत्र मंत्र की किताब हाथ लगी। तो उनके दोस्त ने वो किताब अपने पास रख ली और उस किताब को पढ़ने लगे। उस किताब में कई तरह की तंत्र साधनाओं के बारे में बताया गया था। अगर कोई उन साधनाओं को ठीक से कर ले तो वो बहुत अमीर और शक्तिशाली बन सकता था। और इसी लालच में पापा के दोस्त ने वो किताबें पढ़ के साधनाएं करना शुरू कर दिया। उन्हीं दिनों गांव में एक लड़की की मौत हो गई थी। उस लड़की को गांव के बाहर एक जगह में दफनाया गया था। जो साधनाएं वो कर रहे थे उसमें एक साधना ऐसी थी जिसमें उन्हें एक लाश की जरूरत थी और उस लाश को उन्हें अपने मंत्रों से जिंदा करना था। उन्होंने अपने एक दूसरे दोस्त को भी अपने साथ ले लिया और एक रात बारह बजे वो दोनों नहा धो के साधना करने का सारा सामान लेके उस जगह पहुंच गए जहां उस लड़की को दफनाया गया था।
वहां पहुंच के उन्होंने जमीन खोदी और उस लड़की की सड़ी गली लाश को बाहर निकाल लिया। उसके बाद उन्होंने अपने और अपने उस दोस्त के चारों तरफ सिंदूर से दो गोले बना दिए और अपने दोस्त से कहा कि चाहे कुछ भी हो जाए, इस गोले से बाहर मत निकलना। और उसके बाद वो वहां बैठ के लाश के सामने तंत्र साधना करने लगे और थोड़ी देर बाद ही वो लाश उठ के बैठ गई। लेकिन उन्होंने मंत्र पढ़ना बंद नहीं किए, लगातार मंत्र पढ़ते रहे और फिर वो लाश खड़ी हो गई। वो देख के वो दोनों बहुत डर गए, लेकिन भागे नहीं। उसके बाद उस लड़की ने अपने मुंह से दो फीट लंबी जीभ निकाल ली और बहुत ही डरावनी आवाजें निकालने लगी। फिर वो लड़की उनसे कुछ खाने को मांगने लगी। वो लोग अपने साथ दाल, चावल, सब्जी वगैरह लेकर गए थे, लेकिन वो लड़की उनसे मांस, मुर्गा मांग रही थी। जो कुछ भी उनके पास था उन्होंने वो सब कुछ उस लड़की को खाने को दे दिया, लेकिन उसकी भूख शांत नहीं हुई। वो बार बार उनसे मुर्गा, काली बिल्ली खाने को मांग रही थी, लेकिन उनका तो सारा खाना खत्म हो गया था। तो डर के मारे उनका दोस्त उस गोले से निकल के भाग गया। अपने दोस्त को भागता देख वो भी वहां से भाग निकले, लेकिन वो लड़की भी भयानक आवाजें निकालती हुई उनके पीछे आ रही थी। भागते भागते वो गांव के बाहर बने मंगला मां के मंदिर के सामने पहुंच गए और जोर जोर से मंगला मां का नाम लेने लगे। तभी वो लड़की उनके पीछे आते आते रुक गई और बोली, तुम दोनों ने आज जो काम किया है उसके लिए तुम्हें अपनी जान देनी पड़ेगी। आज तो तुम बच गए, लेकिन ज्यादा दिन नहीं बच सकोगे। इतना कहते ही वो लड़की वहां से गायब हो गई। वो दोनों सुबह तक मंदिर के सामने ही बैठे रहे। फिर कुछ दिन बाद उनके दोस्त की, जिसको वो अपने साथ लेकर गए थे, उसकी अजीब ही तरीके से मौत हो गई। धीरे धीरे पापा के वो दोस्त भी कमजोर होने लगे। उन्होंने ये सारी बात मेरे पापा को बताई थी। धीरे धीरे वो बिल्कुल पागल हो गए और एक साल के अंदर ही उनकी मौत हो गई। ये दूसरी कहानी जो मैं बता रहा हूं, ये मेरे पापा के साथ घटी थी। ये करीब पचास साल पहले की बात है। मेरे पापा तब सोलह साल के थे और गांव में रहते थे। उन दिनों रामलीला के टाइम पे गांव के लोग दूसरे गांव में जाया करते थे रामलीला देखने के लिए। तो ऐसे ही एक रात मेरे पापा अपने कुछ दोस्तों के साथ दूसरे गांव में रामलीला देखने गए थे। वो टोटल छह लोग थे। रात में वो सब घर से खाना खा के निकल गए। वो गांव उनके यहां से करीब दो किलोमीटर दूर था।
वैसे तो वो लोग यही सोचकर गए थे कि वो अगली सुबह ही वापस आएंगे, लेकिन रात में ही उन लोगों को तेज नींद आने लगी और वहां सोने की जगह भी नहीं थी, तो वो लोग रात में ही टाइम देखे बिना वहां से वापस आने लगे। रास्ते में उनको एक तालाब पार करके आना था, जिसके साथ में ही एक पीपल का पेड़ भी लगा था। तो वो लोग जैसे ही उस तालाब के पास पहुंचे तो उन्होंने देखा कि एक काली बिल्ली ना जाने कहां से आके उनका रास्ता काट गई। वो देख के उन्होंने सोचा कि अब ज़रूर कुछ बुरा होने वाला है और इसीलिए वो सब तेज तेज चलने लगे। लेकिन फिर कुछ दूर जाने के बाद कोई पेड़ों में से उनके ऊपर छोटे छोटे पत्थर फेंकने लगा। अब वो लोग और डर गए और तेजी से वहां से निकलने लगे। बाकी सब लोग तो आगे आगे तेजी से जा रहे थे, लेकिन पापा के एक दोस्त और उनका छोटा भतीजा सबसे पीछे थे। उनके दोस्त का भतीजा छोटा था, वो तेजी से नहीं चल पा रहा था, इसीलिए वो सबसे पीछे थे। फिर कुछ देर बाद वो एक पुलिया के ऊपर पहुंच गए। बाकी सबने तो वो पुलिया पार कर ली, लेकिन वो दोनों सबसे पीछे थे। और तभी उन्होंने देखा कि सफेद साड़ी पहने एक औरत सामने पुल के नीचे से चलती हुई ऊपर आ रही थी। उसके बाल उसके घुटनों तक लंबे थे और वो औरत उनके सामने आके चलने लगी। लेकिन मेरे पापा और बाकी लोग जो आगे थे उन्हें ये बात नहीं पता थी। सिर्फ उनका वो दोस्त और उसका भतीजा ही उस औरत को देख पा रहे थे। उस बच्चे ने हैरानी से अपने चाचा से पूछा कि चाचा, ये औरत कौन है? तो उसके चाचा ने उसको चुप रहने को कहा, बोले चुपचाप चलते रहो। लेकिन वो औरत बीच बीच में गायब होती जा रही थी। वो देख के बच्चा जोर जोर से रोने लगा। उसके रोने की आवाज सुन के उन लोगों ने पीछे मुड़ के देखा तो उस औरत को देखते ही वहां से भागने लगे। बाकी सब तो गांव के अंदर चले गए, लेकिन वो दोनों चाचा भतीजे पीछे रह गए। वो अभी भी पीछे पीछे एक दूसरे का हाथ पकड़ के चलते हुए आ रहे थे। गांव के बाहर ही कुछ इमली के पेड़ पड़ते थे और वो दोनों जैसे ही उन पेड़ों के पास पहुंचे, वो औरत अचानक से उन पेड़ों में घुस के गायब हो गई। वो देख के उस बच्चे का चाचा उसको वहीं छोड़ के गांव के अंदर भाग गया। फिर कुछ देर बाद वो गांव के दूसरे लोगों को लेकर उसी जगह पहुंचा तो देखा कि वो बच्चा वहीं बेहोश पड़ा था। उसकी नाक से खून निकल रहा था। वो लोग जल्दी से उसको मेडिकल में लेकर गए, जो कि गांव से सत्रह किलोमीटर दूर था। उसके बाद उस बच्चे की जान बच तो गई, लेकिन वो आज तक गूंगा है।
ये तीसरी कहानी मुझे मेरे मौसा जी ने बताई थी। ये आज से पैंतीस साल पहले की बात है। उन दिनों मेरे मौसा के बड़े भाई की नई नई शादी हुई थी। तो उनकी भाभी जब पहली बार अपने मायके गई थी तो मौसा जी और उनके भाई दोनों ऑटो रिक्शा से उनके घर उनको लेने गए थे। उनका घर बहुत दूर था, इसलिए वापस आते आते उनको बहुत देर हो गई थी। वो सर्दियों का टाइम था, इसलिए शाम पाँच बजे ही अंधेरा होने लगा था। वो जिस रास्ते से आ रहे थे वो पहाड़ी इलाका था, जहां सिर्फ पहाड़ और जंगल थे। रास्ते में एक नदी भी पड़ती थी। तो वो लोग जैसे ही उस नदी के पास पहुंचे, उनका ऑटो बंद हो गया। ऑटो वाले ने ऑटो स्टार्ट करने की काफी कोशिश की, लेकिन ऑटो स्टार्ट ही नहीं हो रहा था। फिर वो बोला कि ऑटो को धक्का देना पड़ेगा। तो वो दोनों भाई धक्का देने के लिए जैसे ही ऑटो से बाहर निकले तो मौसा जी की नज़र पीछे पड़ी। उन्होंने देखा कि एक सात आठ फीट लंबा आदमी उनके पीछे करीब दस कदम दूर हवा में उड़ रहा था। तब तक उनकी भाभी भी ऑटो से बाहर आ गईं और उस आदमी को देखते ही डर के मारे बेहोश हो गईं। तो उन्होंने जल्दी से उनको वापस ऑटो में बिठाया और उनके मुंह पे पानी के छींटे मारे। तब तक वो आदमी वहां से गायब हो चुका था। फिर वो दोनों ऑटो को धक्का देते हुए वहां से दूर ले गए। ड्राइवर ने फिर से ऑटो स्टार्ट करने की कोशिश की और इस बार ऑटो स्टार्ट हो गया और वो लोग अपने घर पहुंच गए। लेकिन घर पहुंचते ही उनकी भाभी ने बताया कि उनको तबीयत ठीक नहीं लग रही है। वो रात में तो सो गईं, लेकिन सुबह उठते ही उन्होंने अपने बाल खोल लिए और घर के सब लोगों को गालियां देने लगी, यहां तक कि अपने पति को भी मारने लगी। जब मौसा जी उनको रोकने के लिए उनके पास गए तो वो किसी आदमी की आवाज में बोली, मैं तो तुझे खाने के लिए ही यहां पर आया हूं। उनकी बात सुन के मौसा जी वहां से बाहर भाग गए। उसके बाद छह सात लोगों ने मिलके बड़ी मुश्किल से उनकी भाभी को काबू किया और रस्सी से बांध के एक कमरे में बंद कर दिया। सब समझ गए थे कि इनके ऊपर जरूर कोई ऊपरी चक्कर है, लेकिन उन दिनों कोई गुनी मतलब कि किसी बाबा को ढूंढना बहुत मुश्किल होता था। मुश्किल से वो लोग पास के गांव के एक गुनी को साइकिल पे बिठाकर अपने साथ लाए। तब तक दोपहर के तीन बज चुके थे। घर में आके जैसे ही उस गुनी ने उनकी भाभी को देखा तो वो गुस्से में बोली, तू मुझे भगाएगा, और इतना कहकर जोर जोर से हंसने लगी।
उस गुनी ने वहां पता नहीं क्या देखा, लेकिन वो उसी वक्त वहां से बाहर चला गया। उसने बाहर आके बोला कि ये तो बहुत ही खतरनाक शैतान है, इसको निकालना मेरे बस की बात नहीं है, मेरे गुरुजी ही इस शैतान को संभाल सकते हैं। उन्होंने मौसा जी को अपने गुरुजी का एड्रेस बताया तो अगले ही दिन मौसा जी उनको लेने के लिए निकल गए और एक दिन बाद ही उन गुरुजी को लेकर अपने घर वापस आ गए। फिर उन गुरुजी ने एक फूल की मदद से उस शैतान को उनकी भाभी से बाहर निकाला और फिर उस फूल को अपने साथ लेकर चले गए। उसके बाद उनकी भाभी बिल्कुल ठीक हो गई। ये चौथी कहानी मुझे मेरे एक दोस्त ने बताई थी, जो कि अंगुल डिस्ट्रिक्ट का रहने वाला है। ये कहानी आज से 20 साल पुरानी है, जब वो चौथी क्लास में पढ़ता था। ये सब उसके एक टीचर के साथ हुआ था। मेरे इस दोस्त का स्कूल एक नदी के पास पड़ता था और उसका वो टीचर स्कूल ख़त्म होने के बाद रोज़ शाम उसी स्कूल में ही बच्चों को ट्यूशन क्लासेस देता था और फिर रात नौ बजे तक क्लासेस ख़त्म करके वो अपने घर निकल जाते थे। स्कूल से उनका घर पाँच किलोमीटर दूर था और वो रास्ता उस नदी से होकर जाता था। साथ ही उस रास्ते पर एक शमशान भी पड़ता था। रात के टाइम वो रास्ता बिल्कुल सुनसान रहता था। वैसे तो वो रोज उसी रास्ते से ही जाते थे, लेकिन एक रात तेज बारिश हो रही थी, इसलिए उस पूरे इलाके में लाइट नहीं थी। फिर रात नौ बजे के करीब वो क्लासेस खत्म करके साइकिल से अपने घर जाने लगे। वो उस नदी के पास पहुंचे ही थे कि किसी ने उनकी साइकिल पर एक छोटा सा पत्थर फेंक के मारा, लेकिन उन्होंने बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया, क्योंकि उनको पता था कि वो शमशान का इलाका है, इसलिए वहां रुकना ठीक नहीं है। वो बस साइकिल चलाते रहे। फिर जब वो उस नदी पे बने पुल पे पहुंचे तो उन्होंने देखा कि पुल के बीचों बीच एक जलता हुआ दिया रखा था और ठीक उस दिए के सामने एक औरत अपने पैर लंबे करके बैठी थी और उसने अपनी गोद में एक छोटा बच्चा ले रखा था और वो उसको हल्दी लगा रही थी। वो औरत पूरा रास्ता घेर के बैठी थी और वहां से दूसरी तरफ जाने का सिर्फ वो ही एक रास्ता था। उस औरत को देखकर वो टीचर डर के मारे पसीना पसीना हो गए और गायत्री मंत्र पढ़ने लगे, लेकिन वो औरत फिर भी वहां से हट नहीं रही थी। तो वो वहां से वापस स्कूल की तरफ जाने लगे, लेकिन तभी उनको अपने पीछे से आवाज आई, आज तो तू बच गया, लेकिन अगली बार यहां आया तो तुझे पक्का मार डालूंगी। उस दिन के बाद से उस टीचर ने शाम के टाइम ट्यूशन क्लासेस देना बंद कर दिया।
ये पांचवी कहानी मेरे छोटे भाई के साथ घटी थी। मेरे पापा बताते हैं कि कुछ लोगों की राशियां ऐसी होती हैं कि उनके साथ कुछ ना कुछ पैरानॉर्मल चीजें हमेशा होती रहती हैं। इसीलिए मेरे छोटे भाई और दीदी के साथ भी कुछ ना कुछ ऐसा हमेशा होता रहता है। ये बात दो साल पहले की है। मैं उन दिनों भुवनेश्वर में रहकर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहा था। मेरे घर में तब मेरे मम्मी पापा और मेरा छोटा भाई रहते थे। हमारे यहाँ के लोग बताते थे कि हमारे इलाके में एक कंकाल वाला भूत रहता है। इलाके के कई लोग उसको देख चुके थे। हमारे घर का टॉयलेट घर के बाहर बना है, इसलिए रात में जब भी टॉयलेट जाना होता था तो घर के बाहर ही जाना होता था। वो अमावस की रात थी। बताते हैं कि अमावस की रात को बुरी शक्तियां बहुत ताकतवर हो जाती हैं। तो उस रात मेरा भाई जब टॉयलेट के लिए उठा तो वो पापा को भी अपने साथ ले गया। उस वक्त रात के करीब दो बज रहे थे। पापा उसके साथ बाहर चले गए और उसके टॉयलेट से आने का वेट करने लगे। लेकिन दस मिनट बाद भी जब वो वापस नहीं आया तो पापा ने टॉयलेट में जाके देखा तो देखा कि वो अंदर बेहोश पड़ा था। वो पसीने में भीगा हुआ था। पापा ने जल्दी से मम्मी को आवाजें लगाईं, लेकिन मम्मी गहरी नींद में थी, इसलिए उनको आवाज सुनाई नहीं दी। पापा उसको वहां अकेला छोड़ के नहीं जा सकते थे, क्योंकि उनको पता था कि इसके ऊपर जरूर कुछ ऊपरी चक्कर हुआ है। मेरा भाई तब उन्नीस साल का था, इसलिए पापा को अकेले उसे बाहर निकालने में परेशानी हो रही थी। लेकिन पापा किसी तरह उसको खींच के बाहर लाए और उसके चेहरे पे पानी के छींटे मारे और कुछ ही देर में उसको होश आ गया। तब तक मम्मी भी जग चुकी थी। फिर जब पापा ने उससे पूछा कि तुझे क्या हुआ था, तो उसने बताया कि जब वो टॉयलेट करने के लिए अंदर घुसा तो अंदर से उसको किसी की आवाज सुनाई दी। किसी ने उससे कहा, तू यहां टॉयलेट करने आया है, देख अब मैं तेरे साथ क्या करता हूं। इसके बाद उसे कुछ याद नहीं रहा। उसके बाद वो सब अंदर आ गए, लेकिन सुबह होते होते उसको बहुत तेज बुखार आ गया। तो पापा उसी दिन उसको एक ओझा के पास लेकर गए। ओझा ने उसके ऊपर कुछ झाड़ फूंक किया और उसको एक तावीज पहनने को दिया और उसके एक दो दिन बाद ही वो बिल्कुल ठीक हो गया।
ये अगली कहानी तब की है जब मैं दो महीने का था। मेरे पापा एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय थे, इसलिए हर दो तीन साल में उनका ट्रांसफ़र होता रहता था। मैं जब पैदा हुआ था तब पापा की पोस्टिंग भवानी पटना नाम की एक जगह पर हो रखी थी। वहां पापा ने एक किराए का मकान लिया हुआ था। वो घर ऐसा था कि उसमें कोई खिड़की नहीं थी। टॉयलेट भी घर के बाहर बना था और टॉयलेट के साथ में एक अमरूद का पेड़ भी था। वो गर्मियों के दिन थे और रात में बिना खिड़की के घर में सोने में बड़ी परेशानी होती थी। तो एक रात पापा मुझे लेकर घर के बाहर चारपाई पर सो रहे थे। मेरी मम्मी और दीदी घर के अंदर ही दरवाज़ा बंद करके सो रहे थे। फिर रात में सोते हुए टॉयलेट जाने के लिए पापा की आंख खुली तो पापा ने देखा कि उस अमरूद के पेड़ के नीचे सफ़ेद साड़ी पहने एक औरत बैठी हुई थी। उसका मुंह दूसरी तरफ था, इसलिए पापा उसका चेहरा नहीं देख पा रहे थे। तो पापा उसका ध्यान अपनी तरफ लाने के लिए जानबूझ के खांसने लगे। तो वो औरत वहां से उठ के टॉयलेट के पीछे चली गई। उसको ऐसा करता देख पापा जल्दी से मुझे उठा के लाए और घर का दरवाज़ा पीटने लगे। मम्मी ने दरवाज़ा खोला तो उन्होंने मुझे जल्दी से मम्मी के हाथ में दिया और फिर से बाहर आ गए टॉयलेट की तरफ। लेकिन तब तक वो औरत वहां से गायब हो चुकी थी। फिर अगले दिन उन्होंने मकान मालिक से उस औरत के बारे में पूछा तो उसने बताया कि उस औरत को उन लोगों ने पहले भी बहुत बार देखा है, लेकिन वो कभी किसी का नुकसान नहीं करती, इसलिए उससे डरने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन पापा ने कुछ दिनों बाद ही वो घर खाली कर दिया और नए घर में चले गए। ये कहानी जो मैं अब बता रहा हूं, ये मेरे पापा के साथ 11 साल पहले हुआ था। मेरे पापा का ऑफिस हमारे होम टाउन से पैंसठ किलोमीटर दूर पड़ता था और वहां जाने का रास्ता बहुत खराब था, इसलिए पापा हमेशा सुबह सात बजे ही निकल जाते थे और फिर शाम को उसी बस से घर वापस आ जाते थे। बस जिस रास्ते से जाती थी उस रास्ते के बीच में एक दस किलोमीटर लंबा जंगल पड़ता था, जिसमें एक जगह ऐसी थी जिसके बारे में लोग बताते थे कि वो जगह बहुत मनहूस है। लोग बताते थे कि वहां किसी बुरी शक्ति का वास है। आए दिन वहां छोटे मोटे एक्सीडेंट्स होते रहते थे।
टू व्हीलर पर वहाँ से जाने वाले लोग अक्सर बताते थे कि वहाँ से निकलते हुए उनको ऐसा महसूस होता जैसे कोई उनका हैंडल दूसरी तरफ घुमा रहा है। लेकिन पापा और उनकी बस के दूसरे पैसेंजर्स के साथ ऐसी कोई अनहोनी कभी नहीं घटी थी। फिर एक दिन, उस दिन सुबह से ही तेज बारिश हो रही थी, लेकिन फिर भी पापा ऑफिस चले गए। फिर शाम को पापा जब वापस आ रहे थे तो बारिश की वजह से बस में बहुत कम लोग थे, सिर्फ पांच छह रेगुलर पैसेंजर्स ही बैठे थे। ड्राइवर बस चला ही रहा था कि उस जगह पहुंच के अचानक उसने बस रोक दी और कंडक्टर को अपने पास बुला के सामने कुछ दिखाने लगा। पापा बताते हैं कि वहां आगे सड़क के बीचों बीच एक मोटरसाइकिल पड़ी हुई थी और उसके बगल में ही एक आदमी पड़ा था और पास के ही एक पेड़ पे एक आदमी जैसा कोई बैठा हुआ था। उसके पैर इतने लंबे थे कि नीचे जमीन पर लग रहे थे। ड्राइवर ने वो देख के डर के मारे बस वहीं रोक दी। ड्राइवर को पता था कि बस के अंदर काली माँ का वास है, इसलिए वो शैतान बस के अंदर तो नहीं आ सकता। लेकिन वो आदमी जो वहां पड़ा हुआ था, उन लोगों को उसकी फिक्र होने लगी। कोई भी बस से नीचे उतरने को तैयार नहीं था। तो बस कंडक्टर बोला कि मैं नीचे जाके उसको लेकर आता हूं, और वो हिम्मत करके गायत्री मंत्र पढ़ता हुआ नीचे चला गया और उस आदमी को उठा के बस के अंदर ले आया। तब तक वो शैतान भी वहां से गायब हो चुका था। फिर उन्होंने उसके चेहरे पे पानी के छींटे मारे तो उसे होश आ गया। उसने बताया कि वो पास के ही एक गांव का रहने वाला है और वो तो अच्छा भला उस रास्ते से जा रहा था, लेकिन वहां से जाते हुए अचानक उसका बैलेंस बिगड़ा और वो नीचे गिर गया। उसके बाद उसे क्या हुआ उसे नहीं पता। कुछ देर बाद वो आदमी नॉर्मल तो हो गया, लेकिन नीचे उतर के अपनी बाइक के पास जाने से डर रहा था। तो सब लोगों ने कहा कि आप बाइक से आगे बढ़ो, हम बस से आपके पीछे पीछे आते हैं। फिर वो बस की लाइट की रोशनी में ही आगे बढ़ता रहा और अपने गांव आते ही सब लोगों का शुक्रिया अदा करके वहां से चला गया। अगर उस दिन वो बस टाइम पर उसके पास नहीं पहुंचती तो शायद वो उस दिन जिंदा नहीं बचता। ये आखिरी कहानी मेरी दीदी के ससुराल की है। दीदी बताती थी कि वो गांव बिल्कुल भूतिया है। गांव के लोग रात के आठ नौ बजे के बाद घर के बाहर नहीं निकलते थे। अगर किसी को किसी ज़रूरी काम से बाहर जाना भी होता था तो तीन चार लोग मिलके ही जाते थे।
उनका गांव महानदी के किनारे है और गांव के ज़्यादातर लोग नदी में ही नहाने जाया करते थे। तो एक बार ऐसा हुआ कि उनके गांव की एक औरत थी जो रोज़ सुबह पाँच बजे नदी में नहाने जाती थी। जिस रास्ते से वो जाती थी वो बिल्कुल सुनसान था और घने पेड़ों से भरा था। वैसे तो वो नदी गांव से 300-400 मीटर ही दूर थी, लेकिन इतने घने पेड़ों की वजह से वो रास्ता बिल्कुल सुनसान रहता था। तो एक सुबह हर रोज की तरह वो औरत नदी से नहा के वापस आ रही थी। उन दिनों वो प्रेग्नेंट भी थी। तो रास्ते में एक आदमी ने उसको पकड़ लिया और उससे रेप करने की कोशिश करने लगा, लेकिन वो औरत चिल्लाने लगी। तो उस आदमी ने पत्थर से मार के उसका खून कर दिया और वहां से भाग गया। उस दिन के बाद से गांव के लोगों ने उस रास्ते से जाना बंद कर दिया। बहुत से लोग उस औरत के भूत को देखने की बातें करते थे। फिर एक दिन दोपहर के टाइम एक ऑटो रिक्शा उसी रास्ते से जा रहा था। दोपहर के टाइम वो रास्ता वैसे भी बिल्कुल सुनसान रहता था। तो वो ऑटो वाला जब उस रास्ते पर पहुंचा तो उसने देखा कि एक प्रेग्नेंट औरत उसे हाथ देके रुकने का इशारा कर रही थी। वो ऑटो वाला उस घटना के बारे में नहीं जानता था। तो उस औरत को देख के उसने ऑटो रोक लिया, लेकिन ऑटो रोकते ही उसके देखते ही देखते वो औरत वहां से गायब हो गई। वो देख के वो तेजी से ऑटो भगाते हुए वहां से आगे चला गया और गांव के पास खड़े कुछ लोगों के पास जाकर ऑटो रोक दिया। उसने गांव के लोगों को वो बात बताई और बोलते बोलते ही उसने खून की उल्टी की और उसी वक्त उसकी मौत हो गई। ये खबर सुन के गांव के लोगों ने दिन में भी उस रास्ते से जाना बंद कर दिया।